नमस्कार दोस्तों, कन्वेलेसेंट plasma therapy kya hai इसके बारे में आज हम बात करेंगे। यूएस एफडीए ने जो कन्वेलेसेंट plasma therapy है इसको कोविड पेशेंट्स में इस्तेमाल के लिए मंजूरी दी है। तो ये कन्वेलेसेंट plasma therapy kya hai, ये कौन डोनेट कर सकता है और ये किसको दी जाती है, तो इसके बारे में आज हम बात करेंगे। मैं dr prashant more, आपका स्वागत है doctor More's health tip channel पे। आपने channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो channel को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। आखिर तक मेरे साथ बने रहिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। तो दोस्तों, कन्वेलेसेंट plasma therapy kya hai? तो जो पेशेंट्स कोविड नाइन्टीन इन्फेक्शन से, कोरोना वायरस इन्फेक्शन से रिकवर हो जाते हैं, इनके बॉडी से प्लाज्मा निकाल के जो पेशेंट में अभी कोरोना का इन्फेक्शन है, जो पेशेंट सीरियस है, आईसीयू में एडमिट है, ऐसे पेशेंट्स को ये प्लाज्मा दिया जाता है और इससे उनको फ़ायदा होता है, तो इसको ही कन्वेलेसेंट plasma therapy कहते हैं। दोस्तों, plazma kya hota hai? तो ब्लड में जो ब्लड सेल्स है, आरबीसीज, डब्ल्यूबीसीज, प्लेटलेट्स, तो ये निकालने के बाद जो लिक्विड बचता है उसी को ही प्लाज्मा बोलते हैं। तो प्लाज्मा ये लिक्विड फॉर्म है ब्लड का, इसमें एंटीबॉडीज़ रहते हैं, प्रोटीन्स रहते हैं। तो अभी कन्वेलेसेंट plazma kya hai? तो कन्वेलेसेंट का मतलब होता है जो पेशेंट बीमारी से रिकवर हो रहा है उसका प्लाज्मा, यानी कन्वेलेसेंट प्लाज्मा। तो क्या होता है, एक बार कोरोना वायरस इन्फेक्शन हो जाते के बाद अगर जो होस्ट है वो हेल्दी है तो वो इस वायरस से फाइट करता है और उसके बॉडी में एंटीबॉडीज़ बनते हैं। जो हमारी इम्यून सिस्टम है वो वायरस को मारती है इस एंटीबॉडीज़ का इस्तेमाल करके। तो ब्लड में जो एंटीबॉडीज़ रहते हैं ये इन्फेक्शन से ठीक होने जाने के बाद भी ब्लड में मौजूद रहते हैं। तो जो पेशेंट्स अभी कोरोना वायरस से रिकवर हो गए हैं तो उनके जो प्लाज्मा में एंटीबॉडीज़ रहते हैं, तो ये प्लाज्मा को ही कन्वेलेसेंट प्लाज्मा बोलते हैं। कन्वेलेसेंट प्लाज्मा किसको दिया जाता है? जो पेशेंट्स कोविड नाइन्टीन से अभी आईसीयू में एडमिट है, वेंटिलेटर में है, जिनको निमोनिया हुआ है या जिनका जो ऑक्सीजन सैचुरेशन है ब्लड का वो कम हो रहा है, बानवे परसेंट से कम है, जिनका रेस्पिरेटरी रेट काफ़ी ज़्यादा है, चौबीस से ज़्यादा है, जिनमें कोमॉर्बिडिटीज़ है, शुगर है, डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, तो ऐसे पेशेंट्स में ये प्लाज्मा दिया जाता है। ये थोड़ा इनिशियल स्टेजेस पे दिया गया तो इसका ज़्यादा फ़ायदा मिलता है और जिसको प्लाज्मा दिया जाता है उसको रेसिपिएंट कहते हैं। तो जो रेसिपिएंट है और डोनर है, इनका ब्लड ग्रुप एक होना चाहिए। तो अभी दोस्तों ये जो प्लाज्मा है ये कौन डोनेट कर सकता है?
तो जैसे मैंने ऑलरेडी कहा, जो पेशेंट कोविड नाइन्टीन इन्फेक्शन होने के बाद रिकवर हो गए, मतलब उनकी जो आरटीपीसीआर की टेस्ट थी वो पॉजिटिव थी, अभी उनकी दो टेस्ट नेगेटिव आई है, तो, तो लगभग एक महीने बाद जो पेशेंट रिकवर हुए हैं उनके ब्लड से ये प्लाज्मा निकाला जाता है और ये जो प्लाज्मा है वो एक टाइम पे 400 एम एल निकाला जाता है। तो दोस्तों, जो डोनर्स है उनके बॉडी से ब्लड निकालने के बाद एक सेल सेपरेटर मशीन रहती है। तो इसमें क्या होता है, ये प्लाज्मा और ब्लड सेल्स को अलग करती है। प्लाज्मा एक जो ब्लड बैग है उसमें लिया जाता है और जो बाकी ब्लड सेल्स है वो बॉडी में अंदर छोड़े जाते हैं। तो मतलब इसमें ब्लड नहीं लिया जाता है, ओनली प्लाज्मा लिया जाता है। ये पंद्रह दिन में एक बार जो पेशेंट है, रिकवर पेशेंट है, वो डोनेट कर सकता है, महीने में दो बार कर सकता है। तो एक टाइम में 400 एम एल ये डोनेट कर सकते हैं। और जो रेसिपेंट रहता है उसकी एक टाइम की रिक्वायरमेंट 200 एम एल रहती है, तो एक डोनर महीने में दो बार कर सकता है और इससे लगभग चार कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स को फ़ायदा हो सकता है। प्लाज्मा डोनेट करने से पहले जो डोनर है उसकी कुछ टेस्ट की जाती है, उसमें एच I we का इन्फेक्शन है क्या, एच ई वी या एस सी वी इसका इन्फेक्शन है क्या, ये भी देखा जाता है। अगर कोई इन्फेक्शन नहीं है और डोनर फिट है तभी उसका प्लाज्मा लिया जाता है। प्लाज्मा डोनेट करना ये बहुत सेफ है। जो रिकवर पेशेंट प्लाज्मा डोनेट करता है उसको इसकी वजह से कोई दिक्कत नहीं होती है और 24 से 48 घंटे के अंदर उसके बॉडी में दोबारा ये प्लाज्मा तैयार हो जाता है। तो इससे कोई वीकनेस आता नहीं है। तो जो लोग इससे रिकवर हो, हो गए हैं कोविड नाइन्टीन से, उन्होंने आगे आना चाहिए प्लाज्मा डोनेशन के लिए। तो दोस्तों, जो पेशेंट है कोविड नाइन्टीन के, उनको ये कैसे दिया जाता है? तो जैसे आपने देखा होगा हॉस्पिटल में ग्लूकोज चढ़ाते हैं, उसी तरह एक प्लाज्मा की बैग रहती है, स्टराइल बैग में प्लाज्मा रहता है और इंट्राकैथ लगी रहती है हाथ में, तो उसमें से ये प्लाज्मा दिया जाता है। जैसे ग्लूकोज चढ़ाने की प्रक्रिया है उसी तरह ये प्लाज्मा चढ़ाने की प्रक्रिया है, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। एक से दो घंटे के अंदर ये प्लाज्मा चढ़ाया जाता है। क्या ये plasma therapy सिर्फ कोविड नाइन्टीन में इस्तेमाल की जा रही है, पहले कभी इसका इस्तेमाल हो रहा है? तो दोस्तों, ये काफ़ी पुरानी टेक्निक है। इवन 1894 में डिप्थीरिया के अगेंस्ट ये पहली बार यूज़ की थी। इसके बाद स्वाइन फ्लू, इबोला, ये जो इन्फेक्शंस है इसके खिलाफ भी ये जो plasma therapy है इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। ये एक्चुअली पैसिव इम्यूनिटी प्रोवाइड करती है। पैसिव इम्यूनिटी मतलब कि जो एंटीबॉडीज़ है प्लाज्मा में वो क्या करते हैं, ऑलरेडी तैयार है, ये जो पेशेंट है उसके बॉडी में जाने के बाद जो वायरस है उसको न्यूट्रलाइज करते हैं। तो ये जो ऑलरेडी तैयार एंटीबॉडीज़ है इससे वायरस न्यूट्रलाइजेशन में, वायरस को मारने में मदद होती है, इसलिए इसको पैसिव इम्यूनिटी बोलते हैं। और पेशेंट की जो खुद की इम्यूनिटी रहती है, खुद वायरस के खिलाफ लड़ने के लिए जो अपने एंटीबॉडीज़ तैयार करता है उसको एक्टिव इम्यूनिटी कहते हैं।
तो प्लाज्मा देने से हम पेशेंट को पैसिव इम्यूनिटी देते हैं और जो उसके बॉडी में वायरस है बने हुए हैं तो उसको मारने में ये हेल्प करता है, उसको न्यूट्रलाइज करने में काफ़ी मदद होती है। दोस्तों, आपने सुना होगा कि मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ भी कोविड नाइन्टीन के खिलाफ इसके ट्रायल चल रहे हैं। ये दो कंपनीज तैयार कर रही है, रीजेनेरॉन और लिली। तो रीजेनेरॉन कंपनी ने जब इबोला वायरस के केसेस आए थे तभी मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ तैयार करी थी और इसका इस्तेमाल काफ़ी पेशेंट्स में किया था। तो मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ मतलब क्या है, ये लैब में तैयार की जाती है, ये सिंगल पेरेंट सेल रहती है और इसमें तैयार की जाती है और ये पेशेंट को दी जा सकती है। तो दोस्तों, जैसे हम प्लाज्मा में एंटीबॉडीज़ रहते हैं वो नेचुरली एंटीबॉडीज़ बनते हैं डोनर के बॉडी में, तो वैसे एंटीबॉडीज़ हमने अगर लैब में बनाए तो उसको मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ बोलते हैं। तो रीजेनेरॉन और लिली इस कंपनी की जो मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ है उसके ट्रायल चल रहे हैं। हो सकता है कि ये एंटीबॉडीज़ भी मार्केट में अवेलेबल हो, तो इसका इस्तेमाल करके ये जो पेशेंट्स है उनकी रिकवरी में काफ़ी मदद हो सकती है। दोस्तों, इसके अलावा आपके मन में कोई शंका या सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।
अगर आपने यह वीडियो यहाँ तक देखा है तो वीडियो को लाइक और share कीजिए ताकि मुझे और ऐसे वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता रहे। और channel doctor More's health tips को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को share कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक करके ऑल पे सेट करना ना भूलें। धन्यवाद।